बच्चों, जिस प्रकार हमने न्यूटन की गति के लिए तीनों नियम देखे थे और रेखीय गति को हम न्यूटन के इस गति के तीनों नियम के अकॉर्डिंग ही अध्ययन करते आए हैं। अब हम घूर्णी गति के लिए भी गति के तीनों नियम देखते हैं और ये नियम कुछ अलग से नहीं होंगे। जैसे कि मैंने पहले ही बताया आपको कि यहाँ पे बस गति के तरीके में अंतर है। रेखीय गति के जगह हम घूर्णी गति का अध्ययन कर रहे हैं, पर गति के लिए जो कॉन्सेप्ट है वो वही रहेंगे। तो आइए हम घूर्णी गति के तीनों नियम को लिखने का प्रयास करें। हम रिकॉल करते जाएँगे जो हमने रेखीय गति में पढ़ा था। न्यूटन की गति का पहला नियम, ये जड़त्व का नियम कहलाता है। इसके अनुसार यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में ही रहेगी, यदि गतिशील अवस्था में है तो वो उसी दिशा में उसी वेग से ही गतिशील रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए, और इसे हम जड़त्व का नियम कहते हैं। अब इसी प्रकार यदि हम घूर्णी गति की बात करें तो यहाँ पर गति तो हो रही है पर वो घूर्णी गति है, वस्तु अपने अक्ष पे गति कर रही है, और यहाँ पर हम बल की जगह बल आघूर्ण शब्द का इस्तेमाल करेंगे। यानी कि कोई वस्तु यदि विराम अवस्था में है तो विराम अवस्था में ही रहेगी, लेकिन यदि घूर्णी गति कर रही है तो वो उसी कोणीय वेग से उसी दिशा में गति करते रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल आघूर्ण ना लगाया जाए। तो बल की जगह हमें बल आघूर्ण शब्द का इस्तेमाल करना है, या बल युग्म का आघूर्ण भी लिख सकते हैं आप। यहाँ पर या तो एक बल, अ, कार्य कर रहा होगा जिसकी घूर्णन अक्ष से कुछ दूरी होगी तो उसमें हम बल आघूर्ण शब्द लिखेंगे, और दो बल कार्य कर रहे होंगे जो बराबर और विपरीत दिशा में होंगे तो बल युग्म शब्द इस्तेमाल करेंगे। तो शब्द कोई भी हो, आपको यहाँ पर कॉन्सेप्ट को समझना है। हमने रेखीय गति में केवल बल शब्द का इस्तेमाल किया, लेकिन घूर्णी गति में हम बल आघूर्ण शब्द का इस्तेमाल करेंगे या फिर बल युग्म का आघूर्ण ये शब्द इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर भी ये क्लियर है कि यदि वस्तु विराम में है तो विराम में ही रहेगी, लेकिन यदि घूर्णी गति कर रही होगी तो वो उसी दिशा में उसी कोणीय वेग से घूर्णी गति करते जाएगी जब तक उसमें बल आघूर्ण ना लगाया जाए या बल युग्म का आघूर्ण ना लगाया जाए। अब हम दूसरा नियम देखते हैं। दूसरे नियम के अनुसार संवेग परिवर्तन की दर आरोपित बल के बराबर होती है, जिसको हम लिखते थे F is equal to D P upon D T, जहां पर P रेखीय संवेग था और F बाह्य बल। अब जब इसको हम घूर्णी गति के लिए लिखते हैं तो रेखीय संवेग शब्द के स्थान पर कोणीय संवेग शब्द का इस्तेमाल करेंगे और बल के स्थान पर बल आघूर्ण। तो घूर्णी गति के लिए दूसरा नियम इस प्रकार से लिखा जा सकता है कि कोणीय संवेग परिवर्तन वस्तु पर लगने वाले बल आघूर्ण के बराबर होती है। और हम लिख सकते हैं D L upon D T equal to बल आघूर्ण। एक्चुअली जब हम लोग इस नियम को पढ़ते हैं तो यहाँ पे समानुपाती चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है, पर जब हम समानुपातिक नियतांक का मान एसआई मात्रक में लिखते हैं तो उसका मान वन होता है, इसलिए हम समानुपाती चिन्ह ना लिखकर बराबर का चिन्ह लिख दिए हैं। चाहे तो आप यहाँ पर समानुपाती का चिन्ह भी लिख सकते हैं। अब घूर्णी गति का तीसरा नियम, रेखीय गति में न्यूटन की गति का तीसरा नियम क्या था? प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। ये क्रिया और प्रतिक्रिया का क्या मतलब होता है? इसका मतलब है यदि किसी सिस्टम में यानी किसी निकाय में यदि दो कण हैं तो ये दोनों एक दूसरे से अन्योन्य क्रिया करेंगे। अन्योन्य क्रिया का मतलब होता है एक कण दूसरे कण पर जितना बल आरोपित कर रहा होगा, दूसरा कण भी पहले कण पर उतना ही बल आरोपित करेगा और ये दोनों बल एक दूसरे के बराबर होंगे तथा विपरीत दिशा में कार्य करेंगे, और इसीलिए इन दोनों के बीच की क्रिया को हम अन्योन्य क्रिया कहते हैं। और इसी कॉन्सेप्ट को यदि हम घूर्णी गति के लिए लगाएं तो हम लिख सकते हैं प्रत्येक बल युग्म के बराबर तथा विपरीत बल युग्म कार्य करता है। तो यहाँ हमने बल के जगह बल युग्म का इस्तेमाल किया। तो इस प्रकार हमने घूर्णी गति के तीनों नियमों को इस रेखीय गति के नियमों से रिलेट करके इस्टेब्लिश कर लिया। अब हम अगले कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं घूर्णी गति में, और ये है जड़त्व आघूर्ण। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं मोमेंट ऑफ इनर्शिया। जड़त्व शब्द हमने रेखीय गति में पढ़ा। जड़त्व शब्द का क्या अर्थ होता है? एक्चुअली जड़त्व किसी भी वस्तु का एक आंतरिक गुण होता है जिसके कारण वो अपनी स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है। मतलब वो अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं होने देना चाहता। यदि वस्तु विराम अवस्था में है तो विराम में ही रहेगी, यदि वस्तु गतिशील अवस्था में है तो वो उसी दिशा में उसी वेग से ही गतिशील रहेगी जब तक उस पर कोई बाह्य बल ना लगाया जाए। और यह गुण जिसके कारण वो अपनी अवस्था में परिवर्तन का विरोध करता है उसे हम जड़त्व कहते हैं, यानी कि इनर्शिया। एक्चुअली बच्चों, ये जड़त्व शब्द पेड़ों की जड़ से ही आया है। जड़ का क्या काम होता है? वो पेड़ों को मिट्टी से टाइटली पकड़ कर रखते हैं, कस के उसे होल्ड करके रखते हैं और पेड़ को अपने स्थान से मूव करने नहीं देते या पेड़ की पोजीशन में परिवर्तन नहीं करने देते। तो ऐसे ही वस्तु का जड़त्व भी उसका गुण है जिसके कारण वो उसमें परिवर्तन नहीं करने देना चाहेगा। पर आपने देखा होगा बच्चों कि जिन पेड़ों की जड़ें कमज़ोर रहती हैं या यूं कहें कोमल रहती हैं, जनरली पौधों में होता है, जैसे आप घास फूस या पौधे देखते हैं बेल वाले जिनमें की जड़ें कमज़ोर होती हैं, पतली पतली होती हैं, उनको हम आसानी से उखाड़ के फेंक देते हैं। लेकिन जो पेड़ जिनके जड़ बहुत ही मजबूत होते हैं, ज़मीन में बहुत अंदर तक जा, जाते हैं, जैसे कि बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, उनके जड़ भी बहुत गहराई तक जाते हैं, तो क्या उन पेड़ों को हम आसानी से उखाड़ कर फेंक सकते हैं? तो हम यूँ कह सकते हैं कि यहाँ पर हम जड़ को ना ध्यान देके हम ये देख रहे हैं कि किस पेड़ का जड़ कमज़ोर है। जिसका द्रव्यमान कम था उसका जड़ भी कमज़ोर था, और जिसका द्रव्यमान अधिक था उसका जड़ भी अधिक मजबूत था। तो यूँ कह सकते हैं जो जड़त्व शब्द है वो डिपेंड करता है द्रव्यमान पर। अगर वस्तु का द्रव्यमान कम है तो उसका जड़त्व भी कम होगा, और वस्तु का द्रव्यमान अधिक है तो उसका जड़त्व भी अधिक होगा। इसको समझने के लिए हम लोग एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए आप किसी सड़क पर जा रहे हैं और आपके सामने एक खाली प्लास्टिक की बॉटल आ गई और आपके सामने एक बड़ा सा ड्रम है। कभी हम ऐसा करते हैं कि चलते चलते उस बॉटल को एक किक मार देते हैं। बॉटल को किक मार देते हैं तो बॉटल तो उछल के आगे चले जाती है, पर आपके रास्ते में ऐसा ही बड़ा सा भारी ड्रम आ जाए, पानी का भरा हुआ या ऑयल का ड्रम आ जाए, तो क्या आप उसको ऐसे किक मार देंगे? उससे आप उसको किक नहीं मारेंगे, क्योंकि किक मारेंगे तो आपके पैरों पे ही चोट लग जाएगी। तो दोनों में क्या फ़र्क है? बल तो आपने सामान लगाया, उस खाली प्लास्टिक की बॉटल थी उसमें भी वही बल लगा रहे हैं किक मारने के लिए, और ड्रम में भी वही बल लगा रहे हैं किक मारने के लिए। बॉटल तो अपने जगह से उछल के कहीं और चल दी, पर ड्रम वहीं का वहीं था, बल्कि उसके बदले आपको चोट लग गई। तो ड्रम की स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? या हम देखें तो बॉटल का द्रव्यमान कम था। यदि सिंपल शब्द में बोले तो बॉटल हल्की थी और ड्रम भारी था। और यदि इसको हम भौतिकी के शब्दों में कहें तो बॉटल का द्रव्यमान कम था और ड्रम का द्रव्यमान अधिक था। तो जिसका द्रव्यमान कम था आप उसकी स्थिति में आसानी से परिवर्तन कर दिए, और यूँ कहें तो उसका जड़त्व कम था। और ड्रम जिसका द्रव्यमान अधिक था तो उसका जड़त्व भी अधिक था, इसलिए उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं हो पाया। तो जड़त्व शब्द को यदि हम आ, समझने का प्रयास करें तो वो वस्तु का द्रव्यमान पर ही निर्भर करता है। अब इसी कॉन्सेप्ट को हम घूर्णी गति के लिए इस्तेमाल करते हैं। घूर्णी गति में हम जड़त्व आघूर्ण शब्द का इस्तेमाल करते हैं, यानी कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया। अब जड़त्व आघूर्ण किसी भी घूर्णी गति करते हुए वस्तु का वह गुण होता है, ये आंतरिक गुण है जिसकी वजह से वस्तु अपनी अवस्था में परिवर्तन नहीं करना चाहता। इसका मतलब वस्तु उसी दिशा में उसी कोणीय वेग से ही घूमेगा जब तक उस पर कोई भी बाह्य बल आघूर्ण ना लगाया जाए।
यहाँ पर बच्चों हमने बल आघूर्ण शब्द का इस्तेमाल किया है क्योंकि वस्तु घूर्णी गति कर रही है। और जब हमने बल आघूर्ण के बारे में पढ़ा था तो ये जाना था कि बल आघूर्ण का मान घूर्णन अक्ष से बल की दूरी पर भी निर्भर करता है। तो इसका मतलब जड़त्व आघूर्ण भी घूर्णन अक्ष से बल की दूरी पर निर्भर करेगा। और इस प्रकार हम जड़त्व आघूर्ण का फॉर्मूला देखें तो जड़त्व आघूर्ण को हम आई से दर्शाते हैं और आई बराबर होता है एम आर स्क्वायर, जहाँ एम पिंड का द्रव्यमान है और आर घूर्णन अक्ष से पिंड की लंबवत दूरी होती है। यहाँ पर हम देखें कि घूर्णन अक्ष एक्स एक्स डैश है और उससे दूरी आर है, तो आई बराबर हो जाता है एम आर स्क्वायर और ये जड़त्व आघूर्ण का सूत्र है। अब इसका मात्रक देखें तो द्रव्यमान का मात्रक होता है केजी और दूरी का मात्रक होता है मीटर। तो जड़त्व आघूर्ण का मात्रक हो जाएगा केजी मीटर स्क्वायर। और इसका विमीय सूत्र निकालें तो केजी के लिए हम लिखेंगे एम और मीटर के लिए लिखते हैं एल, तो ये हो जाएगा एल स्क्वायर। तो जड़त्व आघूर्ण का विमीय सूत्र होगा M L square T power zero. और यदि वस्तु एन कणों से मिलकर बनी हो और सारे कणों का द्रव्यमान अलग-अलग हो, माना कि हम कण का द्रव्यमान M one, M two, M three and so on represent कर रहे हैं और यहाँ पर वस्तु के अंदर हम एक अक्ष ले रहे हैं एक्स एक्स डैश जिसके परितः यह वस्तु घूर्णी गति कर रही हो, तो हम देखेंगे कि ये सारे कणों का इस घूर्णन अक्ष से जो दूरी है वो अलग-अलग है। एम वन की दूरी मान लीजिए आर वन लिख रहे हैं, एम टू की are to, और इस प्रकार हम अलग-अलग कणों की दूरी यहाँ पर घूर्णन अक्ष से दर्शा रहे हैं। तो इस पूरे वस्तु का, पूरे पिंड का जड़त्व आघूर्ण हर कण के जड़त्व आघूर्ण का योग होगा। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं I बराबर M one R one square plus M two R two square plus so on. ये एन कणों के लिए एन कणों के जड़त्व आघूर्णों को हम योग कर देंगे तो पूरे वस्तु का जड़त्व आघूर्ण हमको ज्ञात हो जाएगा। और यहाँ पर योग कर रहे हैं तो हम समेशन चिन्ह का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम लिखेंगे I बराबर summation of M I R I square, जहाँ आई का मान एक से लेकर एन तक होगा क्योंकि यहाँ पर एन कण है। तो इस प्रकार हम एन कणों वाले वस्तु के लिए भी जड़त्व आघूर्ण का सूत्र लिख सकते हैं। और इस सूत्र से हम देख रहे हैं कि जड़त्व आघूर्ण का मान किन-किन कारकों पर निर्भर कर रहा है। हमने देखा था कि, अ, रेखीय गति में जड़त्व शब्द का सीधा संबंध द्रव्यमान से था, लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं जड़त्व आघूर्ण का संबंध द्रव्यमान से तो है ही, ये द्रव्यमान पर निर्भर कर रहा है, साथ-साथ ये द्रव्यमान के वितरण पर भी निर्भर कर रहा है। क्योंकि यदि ये जो मान लीजिए कण m1 है, ये पास हुआ तो इसका जड़त्व आघूर्ण अलग होगा, दूर हुआ तो इसका जड़त्व आघूर्ण का मान बढ़ जाएगा। इस प्रकार सभी कणों के लिए जड़त्व आघूर्ण का मान उनकी दूरी अगर घूर्णन अक्ष से चेंज की जाए तो चेंज हो जाएगी। तो जड़त्व आघूर्ण का मान द्रव्यमान के वितरण पर भी निर्भर करता है, साथ-साथ इसका मान घूर्णन अक्ष की स्थिति पर भी निर्भर करता है। अगर द्रव्यमान का वितरण बोल रहे हैं, इसका मतलब घूर्णन अक्ष वहां पर इंपॉर्टेंट है। घूर्णन अक्ष की अगर स्थिति चेंज कर दी जाए तो यहाँ पर जड़त्व आघूर्ण का मान भी चेंज हो जाएगा। अब इसको अच्छे तरह से समझने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। यहाँ पर बच्चों आपको ये दो चकती नजर आ रही है। एक चकती पूरी भरी हुई है और एक चकती में द्रव्यमान केवल इसके रिम में है, मतलब इसकी परिधि में इसका द्रव्यमान दिख रहा है। अब बताइए अगर दोनों को हमको घुमाना है इस घूर्णन अक्ष के परितः, यहाँ पे दो अक्ष हमको दिख रहा है, तो बताइए दोनों में से किस पर ज्यादा बल आघूर्ण इस्तेमाल करना होगा? क्या दोनों में सेम बल आघूर्ण लगाने से ये दोनों चकतियां घूम जाएंगी? तो यदि आप सोच रहे होंगे कि जिसका द्रव्यमान अधिक होगा उसमें ज्यादा बल आघूर्ण लगाना होगा, क्योंकि द्रव्यमान अधिक होने से जड़त्व भी अधिक होता है, या यूं कहें जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा, तो जिसका जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा उसमें ज्यादा बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा। लेकिन मान लीजिए दोनों चकतियों का द्रव्यमान बराबर है, बस डिस्ट्रीब्यूशन अलग तरीके से है, एक में पूरा फैला हुआ है और एक में केवल रिम में ही उसका द्रव्यमान, अ, वितरित है। अब दोनों का द्रव्यमान यदि सेम हुआ, अब इन दोनों केस में बताइए किस पर बल आघूर्ण अधिक लगाना पड़ेगा? तो सीधा कॉन्सेप्ट तो है जड़त्व आघूर्ण से, जिसका जड़त्व आघूर्ण अधिक हुआ उस पर अधिक बल आघूर्ण लगाना पड़ेगा उसे घुमाने के लिए। अब ये बताइए दोनों में से जड़त्व आघूर्ण किसका अधिक होगा? यदि हम इस भरी वाली चकती को देखें तो यहाँ पर द्रव्यमान का वितरण इस घूर्णन अक्ष के चारों ओर एक समान है, लेकिन दूसरी चकती में हम देखें तो द्रव्यमान का वितरण केवल रिम्स पर है, यानी कि द्रव्यमान अधिक इसके रिम्स पर है, अधिक द्रव्यमान केवल इसकी परिधि पर है, और परिधि मतलब घूर्णन अक्ष से अधिक दूरी। घूर्णन अक्ष से यदि दूरी अधिक होगी द्रव्यमान की तो हम सूत्र में आई बराबर एम आर स्क्वायर लिखते हैं, तो दूरी अधिक होगी तो स्क्वायर करेंगे तो मान और बढ़ जाएगा। तो इस कंडीशन में इस शक्ति का जड़त्व आघूर्ण अधिक होगा। तो अब ये क्लियर हो गया कि जिसमें पूरा द्रव्यमान फैला हुआ था उसका जड़त्व आघूर्ण कम है, और जिसमें वितरण केवल उसके रिम्स में था उसका जड़त्व आघूर्ण अधिक है। अब बताइए दोनों को घुमाने के लिए किसमें ज्यादा बल आघूर्ण लगाना होगा? तो ये तो आपको क्लियर हो गया कि अब उस वाले चकती को घुमाने के लिए अधिक बल आघूर्ण लगाना होगा।
लेकिन अब ये बताइए कि दोनों चक्तियां एक बार घूमना प्रारंभ कर दी तो कौन सी चकती पहले विराम अवस्था में आ जाएगी, यानी कि पहले रुक जाएगी? तो इन दोनों चकतियों में जो चकती भरी हुई है ये पहले रुकेगी और जो चकती में द्रव्यमान का वितरण केवल रिम्स में है वो देर से रुकेगी। बच्चों, इस छोटे से प्रयोग को आप भी अपने घर में करके देख सकते हैं और खुद से अनुभव करिएगा कि जो चकती भरी हुई है वो जल्दी रुक जाएगी और जो चकती में केवल रिम्स में वितरण है वो देर से रुकेगी। अब ऐसा क्यों होगा? क्योंकि हमने पहले ये जाना कि उस चकती का जड़त्व आघूर्ण अधिक है, मतलब वो अपनी अवस्था में परिवर्तन नहीं होने देगा। तो जब वो शुरू में विराम में था, उसको हमने घुमाया तो घुमाने के लिए भी अधिक बल आघूर्ण की आवश्यकता लगी, लेकिन जब एक बार वो घूमना प्रारंभ कर दिया तो अब उसकी अवस्था कैसी हो गई? घूर्णी। तो अब वो घूर्णी अवस्था में भी परिवर्तन नहीं होने देगा। इसका मतलब वो चकती देर तक घूमते ही रहेगी। और इसलिए बच्चों, जब हम पहिए को बनाते हैं किसी भी गाड़ी की, तो हम कभी भी पहिया भरा हुआ नहीं बनाते। आपने देखा होगा कि पहिए में केवल रिम्स में ही द्रव्यमान रहता है, बाकी स्पोक के जरिए वो ज़रूर अटैच रहते हैं, लेकिन मैक्सिमम द्रव्यमान उसका कहाँ रहता है? उसके रिम्स में, ताकि एक बार वो घूमना प्रारंभ कर दे तो वो आसानी से बहुत देर तक घुमाया जा सके। फिर उसको घुमाने के लिए हमको और बल आघूर्ण की आवश्यकता नहीं पड़ती। वो एक बार घूमना प्रारंभ कर देता है तो वो उसी अवस्था में रहना चाहता है जब तक उसमें बाह्य बल आघूर्ण ना लगाया जाए, यानी ब्रेक लगा के ना रोका जाए। अब आपको समझ में आ रहा होगा कि अब हम पहले लकड़ी के पहियों का निर्माण करते थे, उस समय हम गोल गोल लकड़ी की चकती काट के उसका पहिया क्यों नहीं बना देते थे। उस समय भी हमने लकड़ी के पहियों के बनाने के लिए खाली रिम्स में ही द्रव्यमान का इस्तेमाल किया और बीच में केवल कुछ पट्टियों के जरिए ही उसको जोड़ा जाता था। ऐसा करने से मैक्सिमम वितरण केवल किनारों में होने के कारण पहिया जो है आसानी से घूम पाता है, या फिर एक बार घूमना प्रारंभ करता है तो वो घूमने की अवस्था में ही बहुत देर तक रहता है। तो इस प्रकार बच्चों, इस उदाहरण के जरिए आपने जड़त्व आघूर्ण का भौतिक अर्थ भी जान लिया होगा और अब आप इसे अपने डेली लाइफ में भी इस्तेमाल कर सकेंगे। तो चलिए इस कॉन्सेप्ट को और मजबूत करने के लिए जड़त्व आघूर्ण पर आधारित एक आंकिक प्रश्न बनाते हैं और साथ ही जड़त्व और जड़त्व आघूर्ण में अंतर भी स्पष्ट करते हैं।
अब हम जड़त्व आघूर्ण पर आधारित एक आंकिक प्रश्न बनाते हैं। तीन और चार किलोग्राम के दो बिंदु द्रव्यमान क्रमशः जीरो थ्री जीरो और minus two minus two zero बिंदु पर रखे हुए हैं। एक्स अक्ष के सापेक्ष इस निकाय का जड़त्व आघूर्ण ज्ञात कीजिए। दूरियां मीटर में है यहाँ इस क्वेश्चन में। दिए गए दोनों बिंदुओं के z निर्देशांक शून्य है, अतः दोनों बिंदु एक्स वाई तल में स्थित है। बिंदु 030 की एक्स अक्ष से दूरी 3 मीटर है, जबकि बिंदु माइनस टू माइनस टू ज़ीरो की एक्स अक्ष से दूरी 2 मीटर है। अतः निकाय का एक्स अक्ष के सापेक्ष जड़त्व आघूर्ण I बराबर होगा m1 r1 square plus m2 r2 square, क्योंकि यहाँ पर दो कण हैं, इसलिए दोनों के आघूर्णों को हम योग करेंगे। तो हमें प्राप्त होगा three into three square plus four into two square. Solve करेंगे तो twenty seven plus sixteen equal to forty three. जड़त्व आघूर्ण का मात्रक हम लिखेंगे और ये होता है किलोग्राम मीटर स्क्वायर। तो इस प्रकार I बराबर होगा 43 किलोग्राम मीटर स्क्वायर। जड़त्व और जड़त्व आघूर्ण में अंतर। जड़त्व जड़त्व आघूर्ण, इसका महत्व रेखीय गति में होता है, इसका महत्व घूर्णी गति में होता है। किसी वस्तु का जड़त्व उसके द्रव्यमान पर निर्भर करता है। किसी कण का जड़त्व आघूर्ण उसके द्रव्यमान तथा घूर्णन अक्ष से उसकी लंबवत दूरी पर निर्भर करता है। यह किसी वस्तु के लिए नियत राशि है। किसी वस्तु का जड़त्व आघूर्ण घूर्णन अक्ष पर निर्भर करता है। घूर्णन अक्ष के बदलने पर जड़त्व आघूर्ण भी बदल जाता है।